दोस्तों मैं सुरेश कुमार सुरेश सिताफुरी चैनल पर नन्यमन्य बच्चों के लिए लाया हूँ फिर से एक नया जादू जो कि बच्चों के लिए घर की बस्तुएं से तयार किया हुआ जादू है जो सभी के घर में उपलब्ध है तो जादू दिखाने से पहले मैं हर भाती के तरह वही कहना चाहूंगा कि आप लाइक शेयर तो करेंगे ही साथ में नीचे लाल बटन को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि हमरे नए नए वीडियो आप तो पहुंचते रहें खेक है ना तो बस मैजिक सुरू करते हैं एक रबर का जाद तो देखिए एप छोटी सी रबर है जो सभी के घऱें मिल जाती है तो इससे कैसे हम मैजिक करते हैं तो देखिए हमारे साथ में यह यह इस दो उंगलियों में रबर है अब यह बिना इस जाती है तो हम सीधे अपने उंगली बंद करते हैं और इसको यहां लगाते हैं और बस थोड़ा मैजिक करते हैं और फुक मारते हैं और एस रेडी कर देते हैं यहां आ तो यहीरह मराज़ का मैजिक तो अब हम बताते हैं इसकगा तुटेरियल यानि की रहसित तो इसका रहसित देखिए कैसा है तो सबसे पहले हमें इसको पहनते हैं दोंगऩिऊं को पेहने के बाद हम सीधे इसलसा करते हैं ॹस एप एसे यह फिर हम इसको अएसे इन चार उगलियों पर चरहा देते हैं और उसके बाद में बस सीधे कर देते हैं बस उसमें जंप कर जती है तो ये रहा माराज का मैजिक तो बच्चों जैहिन जै भारत